Welcome to MotoReviews. आज हम बात करेंगे अपकमिंग 2021 Honda CB300R BS6 की लॉन्चिंग डिटेल। आप में से काफ़ी ज़्यादा सब्सक्राइबर इस बाइक की लॉन्च की वेट कर रहे हैं। Honda CB300R BS4 को जब इंडियन मार्केट पे लॉन्च करा गया था, ये बाइक लिमिटेड डीलरशिप पे अवेलेबल था होंडा की, बट अपकमिंग 2021 Honda CB300R BS6 को जब इंडियन मार्केट में लॉन्च कराया जाएगा, ये बाइक आपको सारे डीलरशिप पे देखने को मिल जाएगा होंडा की। रिसेंटली होंडा ने अपना हाइनेस CB350 भी लॉन्च करा है। इस बाइक को काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिला है। तो जल्द इंडियन मार्केट में आपको ऑल न्यू 2021 Honda CB300R BS6 का भी लॉन्च देखने को मिल जाएगा। इस बाइक का सीधा सीधा कंपटीशन BMW G310R के साथ रहेगा। क्या कुछ इस बाइक में आपको Features ऑफर किए जाएंगे, प्राइस कितना देखने को मिलेगा एंड इस बाइक का इंडियन मार्केट में लॉन्च कब होगा, सारी डिटेल एंड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए इस रिव्यू को जरूर आप एंड तक देखिए। Honda CB300R BS6 में आपको क्या कुछ स्पेसिफिकेशन मिलते हैं। इंजन में इसमें आपको 286 सीसी का fuel injected BS6 compliant engine मिलता है। पावर इस बाइक की आपको 30 एचपी की पावर जनरेट करेगा ये बाइक। टॉर्क इसमें आपको 27.4 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। नंबर ऑफ गियर्स इसमें आपको 6 स्पीड गियर मिल जाएंगे। सीट हाइट इस बाइक की 800 mm की है। वेट इस बाइक का आपको 147 केजी का वेट देखने को मिल जाएगा। फ्यूल टैंक इसमें आपको 10 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है। डिस्क का साइज फ्रंट में इसमें आपको 296 mm सिंगल डिस्क रहेगा फ्रंट डिस्क का साइज। रेयर डिस्क का साइज आपको 220 mm सिंगल डिस्क देखने को मिल जाएगा। सस्पेंशन में फ्रंट में इसमें आपको 41 mm के अपसाइड डाउन फोक सस्पेंशन मिलते हैं। रेयर सस्पेंशन में मोनोशॉक मिल जाएगा। अगर इस बाइक के हम ओवरऑल Features की बात करें, क्या कुछ Features आपको ऑफर किए जाएंगे इस बाइक के साथ। इस बाइक में आपको फुली एलईडी डीआरएल हेडलाइट मिल जाती है एंड इसमें आपको all new colour LCD digital meter console भी मिल जाएगा। इस बाइक में अब आपको स्लीपर क्लच भी मिलेगा। BS4 variant में इसमें आपको स्लीपर क्लच नहीं मिलता था, बट BS6 variant में इसमें आपको स्लीपर क्लच भी मिल जाएगा। इस बाइक में आपको ड्यूल चैनल एबीएस भी मिलता है एंड इसमें आपको engine cooling technology liquid cool मिल जाएगी। अगर इस बाइक के हम ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करेंगे, टॉप स्पीड इस बाइक की आपको 160 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से मिलती है। एवरेज इस बाइक की सिटी में ये बाइक आपको 30 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से एवरेज जनरेट कर देगा। हाईवे पे ये बाइक आपको 35 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से एवरेज जनरेट कर देगा। इस बाइक में आपको simple looks but advance Features देखने को मिल जाएंगे एंड इसमें आपको पावरफुल इंजन भी देखने को मिल जाएगा। इस बाइक में आपको एफिशिएंट ब्रेकिंग सिस्टम भी मिलता है एंड इसमें आपको कंफर्टेबल राइडिंग पोजीशन भी मिल जाएगा। इस बाइक में आपको काफ़ी रिफाइंड इंजन देखने को मिलता है होंडा की तरफ से एंड इस बाइक में आपको काफ़ी अच्छी एवरेज भी जनरेट कर लेगा ये बाइक। इस बाइक में आपको काफ़ी अच्छे Features भी मिलते हैं, जैसे इसमें आपको अपसाइड डाउन फोक सस्पेंशन मिलते हैं, dual channel ABS, engine cooling technology, liquid cool भी इस बाइक में आपको मिल जाती है।
अगर इस बाइक के हम ओवरऑल कलर्स की बात करें, क्या कुछ इसमें आपको न्यू कलर्स देखने को मिलेंगे? फ़र्स्ट कलर इसमें आपको मैट ब्लू कलर देखने को मिलेगा। सेकंड कलर इसमें आपको मैट ब्लैक कलर देखने को मिल जाएगा। अगर इस बाइक के हम ओवरऑल प्राइस की बात करें, इस बाइक का प्राइस आपको सेम देखने को मिलेगा, जो आपको बी एस फोर का प्राइस देखने को मिलता था। बी एस सिक्स का भी आपको प्राइस सेम देखने को मिलेगा two lakh forty thousand ex showroom क्योंकि इस बाइक का सीधा सीधा competition B M W G three hundred ten R के साथ है। तो कंपनी जो प्राइस है वो सेम रखना चाहती है B M W G three hundred ten R के बराबर। तो इस बाइक का लॉन्च आपको 2021 फैब में देखने को मिल जाएगा। इस बाइक में आपको premium looks, advance features and इसमें आपको इजी हैंडलिंग भी देखने को मिल जाती है। एंड इस बाइक में आपको सॉलिड बिल्ड क्वालिटी देखने को मिल जाएगी होंडा की तरफ़ से। तो फ़िलहाल जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास थी मैंने आपसे डिस्कस की। स्टिल आपके कोई डाउट्स या कभी भी कोई क्वेश्चन होते हैं आप मुझे इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मैसेज करें, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूँगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आज के रिव्यू का हम इधर ही वाइंड अप करते हैं।